Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan Bharat के सबसे प्रतिष्ठित अभिनेता हैं। उन्होंने पहली बार 1970 के दशक में सिल्वर स्क्रीन पर शोहरत हासिल की और अब 190 से अधिक फिल्मों में अभिनय करके वह बॉलीवुड के सबसे चहेते चेहरे हैं। Amitabh bacchan 2002 से यूनिसेफ के साथ जुड़े हुए हैं और अप्रैल 2005 में उन्हें यूनिसेफ सद्भावना राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया। उसी वर्ष उन्होंने यूनिसेफ द्वारा यूनाइट फॉर चिल्ड्रन, बच्चों के लिए एकजुटता एवं यूनाइट अगेंस्ट एड्स, एड्स के खिलाफ एकजुटता जैसे अभियानों के माध्यम से बच्चों के खिलाफ होने वाली यौन हिंसा और एड्स के खतरे के विषय में जागरूकता बढ़ाने के प्रयासों में भागीदारी की। 2014 में श्री बच्चन को बालिकाओं के उज्ज्वल भविष्य के लिए संयुक्त राष्ट्र का राजदूत नियुक्त किया गया। Bharat Bharat toggle navigation page. Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan Bharat के सबसे प्रतिष्ठित अभिनेता हैं। उन्होंने पहली बार 1970 के दशक में सिल्वर स्क्रीन पर शोहरत हासिल की और अब 190 से अधिक फिल्मों में अभिनय करके वह बॉलीवुड के सबसे चहेते चेहरे हैं। To mark India's landmark achievement of being certified polio-free, UNICEF celebrated with megastar Amitabh Bachchan, who is the UNICEF Goodwill Ambassador for Polio, has played a critical role in mobilizing mass support for India's polio immunization campaign. UNICEF, UNI 172579 माटा में उपलब्ध। इंग्लिश, हिंदी। Amitabh bacchan 2002 से यूनिसेफ के साथ जुड़े हुए हैं और अप्रैल 2005 में उन्हें यूनिसेफ सद्भावना राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया। उसी वर्ष उन्होंने यूनिसेफ द्वारा यूनाइट फॉर चिल्ड्रन, बच्चों के लिए एकजुटता एवं यूनाइट अगेंस्ट एड्स, एड्स के खिलाफ एकजुटता जैसे अभियानों के माध्यम से बच्चों के खिलाफ होने वाली यौन हिंसा और एड्स के खतरे के विषय में जागरूकता बढ़ाने के प्रयासों में भागीदारी की। 2014 में श्री बच्चन को बालिकाओं के उज्ज्वल भविष्य के लिए संयुक्त राष्ट्र का राजदूत नियुक्त किया गया। यूनिसेफ इंडिया। बीते वर्षों में यूनिसेफ के साथ श्री बच्चन की साझेदारी ने उन्हें पोलियो के मास मीडिया अभियानों का चेहरा बना दिया है और वे दो बूंद जिंदगी की के नारे से माता-पिता को प्रत्येक टीकाकरण सत्रों में बच्चों को पोलियो वैक्सीन की दो बूंद पिलाने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। श्री बच्चन ने आज तक कई पुरस्कृत टेलीविजन और रेडियो विज्ञापनों में विशेष रूप से इस मुद्दे की गंभीरता एवं महत्व पर जोर दिया है। इसके अलावा उन्होंने पोलियो की रोकथाम के संदेश के प्रसारण हेतु कई सार्वजनिक कार्यक्रमों और देश के दूरदराज क्षेत्रों का दौरा किया है। न केवल उनके एक मशहूर हस्ती होने के कारण है, बल्कि एक ऐसे मानवतावादी के रूप में श्री बच्चन की विशाल लोकप्रियता, विश्वसनीयता और बड़ी संख्या में प्रशंसकों के कारण जागरूकता बढ़ाने और देश के दूरस्थ भागों में भी माता-पिता को उनके बच्चों के पूर्ण टीकाकरण करवाने के लिए प्रेरित करने में मदद मिली।
यूनिसेफ के पोलियो उन्मूलन कार्यक्रम के साथ अपने संबंध के बारे में बात करते हुए श्री बच्चन ने कहा, जब यूनिसेफ ने मुझे पोलियो को खत्म करने के लिए राजदूत बनने का प्रस्ताव दिया तो मैं आसानी से सहमत हो गया, क्योंकि उन्होंने मुझे पीड़ा से ग्रस्त उन छोटे बच्चों के कष्टों के बारे में बताया था। मुझे एहसास हुआ कि इन बच्चों की सहायता करने के लिए मैं जो कर सकता हूँ वह मुझे करना चाहिए। ये यात्रा आसान नहीं थी, ये लंबी और तनावपूर्ण रही है, लेकिन मुझे खुशी है कि हमने अंत तक मेहनत करते हुए भारत से पोलियो को जड़ से मिटाने में सफलता प्राप्त की। कोरोना वायरस तत्काल अपील, अभी दान कीजिए, दान करना, Bharat Bharat, toggle navigation, page, Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan Bharat के सबसे प्रतिष्ठित अभिनेता हैं। उन्होंने पहली बार 1970 के दशक में सिल्वर स्क्रीन पर शोहरत हासिल की और अब 190 से अधिक फिल्मों में अभिनय करके वह बॉलीवुड के सबसे चहेते चेहरे हैं। To mark India's landmark achievement of being certified polio-free, UNICEF celebrated with megastar Amitabh Bachchan, who is the UNICEF Goodwill Ambassador for Polio, has played a critical role in mobilizing mass support for India's polio immunization campaign. UNICEF, UNI एक सात दो पाँच सात नौ माटा में उपलब्ध। इंग्लिश, हिंदी। Amitabh bacchan 2002 से यूनिसेफ के साथ जुड़े हुए हैं और अप्रैल 2005 में उन्हें यूनिसेफ सद्भावना राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया। उसी वर्ष उन्होंने यूनिसेफ द्वारा यूनाइट फॉर चिल्ड्रन, बच्चों के लिए एकजुटता एवं यूनाइट अगेंस्ट एड्स, एड्स के खिलाफ एकजुटता जैसे अभियानों के माध्यम से बच्चों के खिलाफ होने वाली यौन हिंसा और एड्स के खतरे के विषय में जागरूकता बढ़ाने के प्रयासों में भागीदारी की। 2014 में श्री बच्चन को बालिकाओं के उज्ज्वल भविष्य के लिए संयुक्त राष्ट्र का राजदूत नियुक्त किया गया। यूनिसेफ इंडिया। बीते वर्षों में यूनिसेफ के साथ श्री बच्चन की साझेदारी ने उन्हें पोलियो के मास मीडिया अभियानों का चेहरा बना दिया है और वे दो बूंद जिंदगी की के नारे से माता-पिता को प्रत्येक टीकाकरण सत्रों में बच्चों को पोलियो वैक्सीन की दो बूंद पिलाने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। श्री बच्चन ने आज तक कई पुरस्कृत टेलीविजन और रेडियो विज्ञापनों में विशेष रूप से इस मुद्दे की गंभीरता एवं महत्व पर जोर दिया है। इसके अलावा उन्होंने पोलियो की रोकथाम के संदेश के प्रसारण हेतु कई सार्वजनिक कार्यक्रमों और देश के दूरदराज क्षेत्रों का दौरा किया है। न केवल उनके एक मशहूर हस्ती होने के कारण है, बल्कि एक ऐसे मानवतावादी के रूप में श्री बच्चन की विशाल लोकप्रियता, विश्वसनीयता और बड़ी संख्या में प्रशंसकों के कारण जागरूकता बढ़ाने और देश के दूरस्थ भागों में भी माता-पिता को उनके बच्चों के पूर्ण टीकाकरण करवाने के लिए प्रेरित करने में मदद मिली। यूनिसेफ के पोलियो उन्मूलन कार्यक्रम के साथ अपने संबंध के बारे में बात करते हुए श्री बच्चन ने कहा, जब यूनिसेफ ने मुझे पोलियो को खत्म करने के लिए राजदूत बनने का प्रस्ताव दिया तो मैं आसानी से सहमत हो गया, क्योंकि उन्होंने मुझे पीड़ा से ग्रस्त उन छोटे बच्चों के कष्टों के बारे में बताया था। मुझे एहसास हुआ कि इन बच्चों की सहायता करने के लिए मैं जो कर सकता हूँ वह मुझे करना चाहिए।
ये यात्रा आसान नहीं थी, ये लंबी और तनावपूर्ण रही है, लेकिन मुझे खुशी है कि हमने अंत तक मेहनत करते हुए भारत से पोलियो को जड़ से मिटाने में सफलता प्राप्त की। यूनिसेफ इंडिया, उन्होंने कहा, ये जानना आश्चर्यजनक है कि भारत को पहली बार पोलियो मुक्त हुए तीन साल से अधिक समय हो गया है। मैं गौरवान्वित महसूस करता हूँ कि मैं यूनिसेफ, भारत सरकार और इस यात्रा के अन्य सहयोगियों के साथ इस महान प्रयास का एक हिस्सा रहा हूँ। श्री बच्चन के पोलियो अभियान में शामिल होने से पहले भारत कई दशकों तक पोलियो वायरस से सबसे अधिक प्रभावित राष्ट्रों में से एक रहा। यहाँ तक कि 2009 तक भी भारत में पोलियो के कारण होने वाले लकवा के 741 मामलों के साथ दुनिया की आधी से अधिक पोलियो घटनाओं का हिस्सेदार रहा है। परंतु श्री बच्चन की प्रभावशाली आवाज़, यूनिसेफ और अन्य हितधारकों के प्रयासों के कारण भारत कई वर्षों से पोलियो मुक्त है। Amitabh bacchan से जुड़ी कुछ रोचक जानकारियाँ। क्या Amitabh bacchan धूम्रपान करते हैं? नहीं, 1980 के दशक के बाद धूम्रपान छोड़ दिया। क्या Amitabh bacchan शराब पीते हैं? नहीं, 1980 के दशक के बाद शराब छोड़ दी। उनका जन्म उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद जिले में हरिवंश राय बच्चन और तेजी बच्चन के घर हुआ। उनके पूर्वज उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले के गांव बाबूपट्टी से थे। उनकी मां तेजी बच्चन पाकिस्तान के लियालपुर फैसलाबाद के एक सिख समुदाय से थीं। उनके पिता हरिवंश राय बच्चन एक प्रसिद्ध हिंदी कवि थे। प्रारंभ में उनका नाम इनकलाब रखा गया था, लेकिन राष्ट्रीय कवि सुमित्रानंदन पंत हरिवंश राय बच्चन के साथी कवि के सुझाव के बाद उनका नाम अमिताभ रखा गया। उनके नाम का अर्थ वह प्रकाश जो कभी ना ढले। उनका असली उपनाम श्रीवास्तव था। उनके पिता ने श्रीवास्तव से बच्चन रखा। उनकी मां थिएटर में बहुत दिलचस्पी रखती थीं और उन्होंने एक फीचर फिल्म में भी भूमिका अदा की थी, जिसके बाद उन्हें फिल्मों में कार्य करने के प्रस्ताव आने लगे, परंतु उन्होंने घरेलू कर्तव्यों को प्राथमिकता दी। वह एक इंजीनियर बनना चाहते थे और भारतीय वायुसेना में शामिल होने के लिए काफ़ी उत्सुक थे। Amitabh bacchan को उनकी भारी आवाज़ के लिए जाना जाता है, परंतु ऑल इंडिया रेडियो ने उनकी इस आवाज़ को खारिज कर दिया था। अपनी डेब्यू फिल्म सात हिंदुस्तानी में काम करने से पहले उन्होंने मृणाल सेन की राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता फिल्म भुवन शोम उन्नीस सौ उनहत्तर में अपनी आवाज़ दी थी। 1971 की फिल्म आनंद में डॉक्टर की भूमिका के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के पहले फिल्मफेयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्होंने पहली बार अपनी वर्तमान पत्नी जया भादुरी के साथ फिल्म गुड्डी 1971 में कार्य किया, जिसमें उन्होंने एक अतिथि की भूमिका अदा की थी। प्रकाश मेहरा की फिल्म जंजीर 1973 के बाद वह बहुत लोकप्रिय अभिनेता बने, जिसमें उन्होंने इंस्पेक्टर विजय खन्ना की भूमिका निभाई थी।
इस फ़िल्म ने उन्हें एक उपनाम दिया, एंग्री यंग मैन, जो बॉलीवुड फ़िल्म जगत में सबसे प्रतिष्ठित किरदारों में से एक माना जाता है। भारतीय फ़िल्म शोले में उन्होंने जय की भूमिका अदा की, जिसके लिए उन्हें एक लाख का पारितोषिक मिला। 26 जुलाई 1982 को बेंगलुरु विश्वविद्यालय के कैंपस में फ़िल्म कुली के चित्रण के दौरान उन्हें गंभीर चोट लगी। फ़िल्म कुली की घटना के बाद उन्हें माइस्थेनिया ग्रेविस, एक दीर्घकालिक स्नायुस्कुलर रोग जो मांसपेशियों में कमजोरी से होता है, नामक बीमारी से जूझना पड़ा। उन्नीस सौ चौरासी में उन्होंने अपने दोस्त राजीव गांधी को समर्थन देने के लिए कुछ समय के लिए अभिनय से राजनीति में जाने का मन बनाया। उन्होंने एच एन बहुगुणा के खिलाफ आठवीं लोकसभा चुनाव में इलाहाबाद सीट से चुनाव लड़ा था। उन्होंने आम चुनाव के इतिहास में अड़सठ दशमलव दो प्रतिशत वोटों के अंतर से जीत दर्ज की थी। राजनीति में तीन साल तक सक्रिय रहने के बाद उन्होंने राजनीति से संन्यास ले लिया। जब उनकी कंपनी ABCL घाटे में चल रही थी, तब उनके दोस्त अमर सिंह ने उनकी आर्थिक रूप से मदद की। उसके बाद अमिताभ ने अमर सिंह की पार्टी समाजवादी पार्टी का समर्थन करना शुरू कर दिया। वर्ष 1990 की फ़िल्म अग्निपथ में माफिया डॉन की भूमिका के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार से नवाजा गया। बॉक्स ऑफ़िस टिकट घर पर फ़िल्म इंसानियत उन्नीस सौ चौरानवे की विफलता के कारण वह पाँच साल तक फ़िल्म जगत में दिखाई नहीं दिए। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने अपनी film production company Amitabh Bachchan corporation limited ABCL की स्थापना की। Amitabh Bachchan corporation limited ABCL Bangalore में आयोजित उन्नीस सौ छियानवे मिस वर्ल्ड ब्यूटी प्रतियोगिता का मुख्य प्रायोजक था। परंतु उन्नीस सौ छियानवे मिस वर्ल्ड ब्यूटी प्रतियोगिता के विफल होने से उन्हें लाखों का नुकसान हुआ। Amitabh bacchan ने अभिनय कला में पुनः लौटने के लिए वर्ष 2000 में सुप्रसिद्ध टीवी कार्यक्रम कौन बनेगा करोड़पति केबीसी से शुरुआत की। जून 2000 में वह एशिया के पहले व्यक्ति बने जिनकी लंदन स्थित मैडम तुसाद वैक्स संग्रहालय में मोम से निर्मित मूर्ति स्थापित की गई। वह अपने दोनों हाथों से समान रूप से अच्छी तरह लिख सकते हैं। Amitabh bacchan।